यदि आप मोटे हैं या मोटापा की समस्या आपको घेर रही है तो तेज़ी से कम करना है मोटापा। तो वेजिटेबल के जो जूस होते हैं तो आज के समय में देखिए मोटापा एक गंभीर समस्या है और इसके चलते शरीर तो बेडौल दिखता ही है, यह कई तरह की बीमारियों का कारण भी बनता है। एक तरह से यह आपके जीवन की गतिशीलता को रोक देता है और छोटे-छोटे काम करने के लिए भी आपको बड़ी मशक्क़तों का सामना करना पड़ता है। आपकी इसी समस्या को दूर करने के लिए आज कुछ ऐसे वेजिटेबल जूस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे जिसे नियमित पीने के बाद आपका शरीर फिट एंड फाइन हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि वो कौन से जूस है जिनको हम लें तो हमें लाभ होगा और मोटापा से राहत मिलेगा, वजन भी कम होगा। बंद गोभी का जूस। बंद गोभी में फाइबर की मात्रा अधिक होती है। जूस बनाने के लिए पानी मिलाकर इसे आप पीस लें। इसके बाद जब जूस तैयार हो जाए तो इसे पी लें। फाइबर युक्त होने के कारण यह ज़्यादा समय तक भूख नहीं लगने देता और हमारा पेट भरा हुआ महसूस होता है। इसके कारण वजन कंट्रोल करने में भी ये सहायक होता है। दूसरा है टमाटर का जूस। एक स्टडी की माने तो नियमित टमाटर का जूस पीने से कमर की जो चर्बी है इसकी समस्या दूर हो जाती है। 20 से 30 वर्ष की महिलाओं को दो महीने तक यानी लगभग 60 दिनों तक टमाटर का जूस रोज पिलाकर अध्ययन किया गया तो ये पाया गया कि उनके कमर की जो चर्बी है उसमें दो तिहाई का अंतर आया। देखिए, एक होता है beet root juice. Beet root juice में vitamin C, folate, magnesium, iron, copper और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व होते हैं जो आपको लंबे समय तक व्यायाम करने के बाद भी थकान महसूस नहीं होने देते। इसके चलते आप पूरे दिन एनर्जी से भरपूर रहते हैं, एनर्जेटिक रहते हैं। अगला जूस आता है करेले का जूस। देखिए, करेले का जूस कई समस्याओं के निदान के लिए उपयोगी है। आयुर्वेद के अनुसार करेला डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होता है। यह ब्लड शुगर लेवल को कम करके इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ा देता है और शरीर के भीतर अतिरिक्त शुगर लेवल को कंट्रोल कर, यानी एक्स्ट्रा जो शुगर का लेवल बढ़ जाता है उसको कंट्रोल करके हमारे जो वजन है उसको भी वो नियंत्रित करता है। अगला जूस आता है लौकी का जूस। रोजाना सुबह एक गिलास लौकी का जूस पीने से पूरे दिन भर की एनर्जी मिल जाती है। इसके पीने के बाद पेट भरा हुआ महसूस होता है। लौकी का जूस पीने के कारण रक्त का जो संचालन है, उसका संचरण है, वो भी बहुत अच्छा होता है, जिसके चलते आपकी स्किन भी ग्लो यानी चमकने लगती है, चेहरे पर कांति और चमक निखर आती है।
देखिए, पालक के जूस में थाइलेक्वाड होता है। इसका जूस पीने के बाद भूख नहीं लगती। इसके नियमित सेवन से वजन भी कंट्रोल रहता है। तो ये कुछ सब्जियों के जूस थे। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।